ज़मीर जाग ही जाता है अगर ज़िंदा हो इकबाल। ज़मीर जाग ही जाता है अगर ज़िंदा हो इकबाल, कभी गुनाह से पहले तो कभी गुनाह के बाद। नाजरीन आदाब, रूबरू के आज के शुमारे में आपका खैर मकदम। मैं हूँ प्रोग्राम की होस्ट यास्मीन मंजूर। नाजरीन, अपने वादे के मुताबिक हम आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। आइए करते हैं अपने सवालातों का सिलसिला जारी और जानते हैं कलारूस के लोगों से यहाँ के हालात। यहाँ के लोगों से जानना चाहेंगे किन वजूहात के बिना पर यहाँ का यूथ, हमारा यूथ ड्रग्स की ओर ज़्यादा मुलव्वस हो रहा है।
जो ड्रग्स का इशू है हमारा यहाँ पे, मैं आपको अपनी कहानी बताता हूँ, पर्सनल कहानी बताता हूँ। हमारी एक स्कीम चलती थी यहाँ पे, self help group of unemployed engineers. हम पंद्रह हज़ार इंजीनियर उसमें जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के स्टेट उस समय के स्टेट में आ, हम काम कर रहे थे। यहाँ पे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हमें गवर्नमेंट रिजर्वेशन देती थी, हम काम कर रहे थे। आज अगर मैं बात करूँ, जब भी मैं उन अपने कोलीग से मिलता हूँ, वो सारे के सारे डिप्रेशन में हैं। कुछ तो मुझे पता नहीं है, लेकिन मुझे लग रहा है कुछ ड्रग्स में है। ऐसे ही बात करेंगे हम यहाँ पे जो मेनली जो हमारा ड्रग इशू है वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ना होने की वजह से डिप्रेशन में उनका जाना और फिर उनको इन जो ये गलत रास्ते हैं उनमें चला जाना, ये तो यकीनी तौर पे ये बात है। अब जब हम बात करते हैं ड्रग्स में, ड्रग्स में यहाँ पे हमारे यहाँ पे जो जो हमारे यहाँ पे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ है, जैसे पुलिस है या बाकी एजेंसीज़ है, जब जब इनको हम हम देखते हैं कि ये लोग किसी ड्रग पैडलर को पकड़ते हैं, लेकिन वो ड्रग ड्रग पैडलर अगले ही दस दिन या बीस दिन या पचास या दो महीने के बाद खुल जाता है। वो क्यों खुल जाता है वो समझ में नहीं आता हमारा। यहाँ वो या वो इतने कमज़ोर केसेस बना रहे हैं कि वो खुल जाता है।
जब किसी बंदे को इस चीज़ की लत लग जाती है तो पहले वो अपने घर से चोरियाँ करना स्टार्ट करता है, घर का माल बेचता है, फिर नौबत यहाँ पे आ जाती है। आपने बहुत जगहों पे सुना होगा कि हमारे मस्जिद के अंदर से कभी वहाँ का इन्वर्टर निकाल के लिया जाता है, कभी क्या किया जाता है। जब लत लग गई तो बंदा तो कुछ भी करने के लिए तैयार है, चाहे उसका अपना आप उसको दाव पे लगाना पड़े, उसको पैसा उस चीज़ के लिए लाना है और उसको ने वो काम करना है। तो यहाँ की सोसाइटी की अगर हम बात करें, जैसे कि यहाँ के मतलब हमारी क्या ज़िम्मेदारी रहती है, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन की क्या ज़िम्मेदारी रहती है, तो मैं यही कहता हूँ कि इसमें बहुत सारे, जैसे इंडस्ट्रीज़ की अगर हम बात करें, बहुत सारे मतलब प्राइवेट जॉब हैं, बहुत सारी मतलब ऐसी पॉलिसीज़ हैं, तो मतलब उसमें प्रायोरिटी ये रखनी चाहिए कि उसमें ताकि हमारे नौजवान हैं वो उनको मतलब उसमें एंगेज किया जाए ताकि वो इस चीज़ से दूर रह के और ये चीज़ें करें। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें मैं ये मानता हूँ कि जैसे कि हमारा यहाँ पे एरिया है, हमारे अगर कलारूस की बात करें तो अभी तक भी एक ही डेट में भी यहाँ पे कोई अच्छा खासा वो प्ले ग्राउंड नहीं है। पिछले टाइम जब डीसी साहब आए तो एक जगह मतलब उन्होंने वहाँ पे रिकमेंड वगैरह किया, जैसे हमारा सरन ग्राउंड है, हमारे पूरे कलारूस के लोग उधर खेलते हैं। अगर ऐसा सिस्टम आ जाए खेल कूद का, में बेशक हमारे नौजवान उस चीज़ में अगर लग जाएँ, मतलब ये क्रिकेट है या कि वॉलीबॉल है, कुछ भी चीज़ है जिसमें इनका थोड़ा सा वो दिमाग वगैरह फ्री रह सके। क्योंकि देखो प्रॉब्लम है डिप्रेशन में ऑलरेडी ये लोग हैं, क्योंकि जब पैसा नहीं होता है, प्रॉब्लम बढ़ जाती है, तो बंदा सोचने लगता है कि मैं वेल एजुकेटेड हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, अब मैंने आगे कैसे बढ़ना है। तो इसको मतलब अंगेज रखने के लिए बहुत सारी स्कीमें अगर हमारी गवर्नमेंट उठाए तो उनके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है।
स्कीम्स की आती है, वही हम देखें तो यूथ के लिए काफ़ी सारी स्कीम्स गवर्नमेंट की तरफ से है, जिसमें के वी आई बी एक स्कीम है, जिसमें और भी बहुत सारी स्कीम्स है जिसकी वजह से जो हमारा यूथ है वो अपना बिजनेस इस्टेब्लिश कर सकता है। उसको लेकर आपका क्या कहना है?
देखिए, मेरी यही चीज़ मैं कहता हूँ कि इसी चीज़ को लेके हमने मतलब जो हमारी जो भी मतलब हायर अथॉरिटीज़ बैठी है, जैसे कि हम कहेंगे हमारा जो इंडस्ट्रीज़ में आता है, इसमें हमारा एक आईपीओ होता है, तो बड़ी बात यह है कि वो हमारे दोस्त भी रहे, भाई भी रहे, तो बहुत सारे यहाँ पे हमारे नौजवान बैठे हैं, उसको अच्छे तरीके से जानते हैं कि तकरीबन उसकी वजह से शायद हमारे अगर कलारूस की बात करें तो लगभग अगर कम ही कहेंगे तो फिर भी बारह पंद्रह जो उसके हैं वो यूनिट वो चल रहे हैं। तो मैं ये जानता हूँ कि इन लोगों ने क्या करना चाहिए। देखो, हमारी आपके माध्यम से इनको हम वो राय दे सकते हैं कि आपने ऐसे जाना चाहिए, जैसे आज आप यहाँ पे आए, लोगों के बीच बैठे, इनकी बात सुनी, उनको आना चाहिए और उन लोगों के बीच बैठ के हमारे नौजवानों को बुलाना चाहिए कि भाई साहब ये स्कीम चल रही है, ये मुद्दा है, ये पैसा हम देंगे, आप अपना काम करिए। तो अगर ऐसे ही मतलब गवर्नमेंट पीछे से डायरेक्शन देगी, जैसे कि आपने देखा होगा पिछले दिनों क्या हुआ कि वो ये ब्लॉक दिवस हुआ, मतलब पहाड़ों पे रहते थे, कभी मच्छल की बात करें तो वहाँ पे भी हम ब्लॉक दिवस करके आए, यहाँ पे भी हमने किया। तो ऐसे अगर उनको डायरेक्शन दी जाती है कि आप नौजवानों को बुलाइए और उनके बीच जाके ये स्कीम जो भी है ये उनको क्लियरली बताइए, तो मुझे लगता है कि ड्रग्स से हमारे नौजवान जो हैं वो उससे दूरी अख्तियार करेंगे और अपने काम काज में लग जाएंगे।
हमारे यहाँ जो इससे पहले चलती थी, पुलिस के लिए भर्तीज होती थी, आर्मी के लिए भर्तीज होती थी, रेलवे पुलिस के लिए भर्तीज होती थी, लेकिन बदकिस्मती की वजह से वो पिछले दो तीन साल से बिल्कुल ज़ीरो पे आ चुकी हैं, जिसकी वजह से यूथ जो पढ़े लिखे बे, बेकार हो गए हैं, बेरोज़गार बैठे हुए हैं, वो ड्रग्स, या तो उनके पास दो ही ऑप्शन है, या तो वो जहर खा लें या तो बेचारे सीधे ड्रग्स में चले जाते हैं। क्योंकि एक माँ बाप का सपना होता है कि मेरा बच्चा पढ़ा लिखा हो जाए, उसके बाद में कहीं सरकार की नौकरी मिल जाएगी, कहीं प्राइवेट सेक्टर की। यहाँ तो आप देखते हैं कि प्राइवेट सेक्टर में उतना उतनी जॉब अपॉर्चुनिटी है नहीं, तो गवर्नमेंट ही पे हमारी जो फोकस रहती थी एट्टी परसेंट तो हमारी गवर्नमेंट पे रहती थी। अब अगर कोई उस हायर थिंकिंग का बंदा होगा जो उतना पढ़ा लिखा होगा, जिसके पास पीछे से फैमिली का जो बैकअप होगा, वो जाके बाहर किसी स्टेट में जो है प्राइवेट जॉब करता है या कुछ कर सकता है, या बाहर किसी कंट्री में, फॉरेन कंट्री में जाके जॉब कर सकता है। लेकिन यहाँ पे अपने स्टेट में, अपने इस डिस्ट्रिक्ट में तो कोई इंडस्ट्री है नहीं जिसमें वो जाके काम करे।
यूथ का जो सिस्टम है, यूथ क्यों रास्ता भटक कर गलत रास्ते पर चल रहा है?
देखिए, यहाँ पर कई साल पहले हमारे यहाँ मच्छल में डीजी भर्ती हुई थी। उसमें जो एट्थ पास थे, फिफ्थ पास थे, यानी मैट्रिक पास थे, सब के सब पुलिस में लग गए। उन लोगों के बच्चे आज जिस किसी ने भी उस टाइम जिस जोड़ सी सरकार थी, उस सरकार के लिए आज भी वो बच्चे, वो माएँ, वो बेटियाँ दवाएं दे रही हैं। लेकिन उसके बाद कलारूस के अंदर से जितनी भी यहाँ पर, चाहे हमारे कुपवाड़ा के अंदर भर्ती हो, कहीं भी सोपर में हो, श्रीनगर में हो, बांडीपुरा में हो, कलारूस से भी हमारे नौजवान उसमें हिस्सा लेते हैं। लेकिन वहाँ क्या होता है कि वहाँ पर वो चेहरे देखकर उनको जॉब्स मिलता है। हमारे कलारूस के लोग जो हैं, कलारूस के नौजवान जितने भी हैं, वो अपनी ट्रेनिंग करके या के भर्ती में जाते ही हिस्सा लेते, उसके बावजूद भी फिर भी वापस आ जाते, क्योंकि उनके साथ तब भी धोखा है, वहाँ भी रिश्वतखोरी चली, पैसा चला, मनी चली वहाँ पर। तो ये लोग यहाँ के जो यहाँ के नौजवान हैं, ये दोबारा फिर वापस अपने घरों में आए। आखिर ड्रग्स करेंगे नहीं तो क्या करेंगे? जहर ये नौजवान जितने भी ये खाएंगे नहीं तो क्या खाएंगे, करेंगे? अगर हम यहाँ की बात करें, अगर नौजवान अभी क्रिकेट के गेम खेल रहा है या वॉलीबॉल की गेम खेल रहा है, तो सबसे पहले हमारे कलारूस के अंदर उनको खेलने के लिए ग्राउंड ही नहीं है। वो कहाँ खेलेंगे? अगर किसी के खेत में खेलने के लिए जाएंगे तो खेल का वो खेत का मालिक जो है वो उनको गालियाँ निकाल रहा है, वो डंडे उठाकर तो वहाँ से भी वो भाग रहे हैं।
यूथ जो ड्रग्स करता है उसके ज़िम्मेदार एक हमारा कानून को मैं समझता हूँ और पेरेंट्स को मैं समझता हूँ, क्योंकि पेरेंट्स की अगर पेरेंट्स अगर वक्त वक्त पर नसीहत करते तो यूथ ड्रग्स न करता। और कानून अगर साथ देता, जिससे ड्रग्स पकड़े जाते हैं, ड्रग्स पकड़ा जाता है उसको छूट नहीं होती दस पंद्रह दिन दो महीने महीने के बाद, तो कला कम्मा हो जाता, ड्रग्स इस ज़मीन से ही उठता।
पहले यहाँ पर हमारे जो पहली एक पीढ़ी गुजरी है हमारी, मैं अपने बाप की बात करूँ, उसी की एज के वो लोग ड्रग्स नहीं करते थे। क्यों नहीं करते थे? उन लोगों की अगर तालीम कम थी, लेकिन वो बचपन से थोड़ा बालिग होकर किसी भी काम में माँ बाप रोज़गार में लगा देते, वह उसी में मसरूफ़ रहते थे, चाहे वो मजदूरी हो, चाहे वो माल मवेशी रखने का काम हो, उसकी उसी के अंदर वो अपनी तजारत उसी में गुजारते। लेकिन आजकल हमें हम अपने बच्चों को पहले स्कूल में दाखिला देते थे, छः साल या दस साल बालिग होने तक वो तो वहाँ अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। अब उम्मीद रखता है एक बाप या वो बच्चा कि मैं आगे जाऊंगा, आगे मेरा कोई रोज़गार मिल जाएगा। लेकिन बदकिस्मती ऐसी है, ये दस साल हो गई या आठ साल हो गई, उनको कोई रोज़गार मिल नहीं सकता है। चाहे वो मैट्रिक से ऊपर ऊपर की बात करें, मैट्रिक की बात हम नहीं करते, मैट्रिक से ऊपर वो जब फंस जाते हैं, अब हम उनको कहते हैं कि भाई आप मजदूरी करो, वो उससे तंग आते हैं।
मजदूरी करते ही नहीं है, ना उनको करनी आती है, बाद में उन्होंने ड्रग इस्तेमाल कर लेते हैं। इसलिए हमारी गवर्नमेंट इंतज़ामिया से अपील है कि जो भी ये बेरोज़गार बच्चे हैं पढ़े लिखे, कम से कम इनको कुछ ना कुछ रोज़गार या स्कीम के थ्रू या गवर्नमेंट मुलाजमत के थ्रू इनको कम से कम कुछ ना कुछ रोज़गार दिया जाए ताकि ये ड्रग्स से।
चाहूँगी जो गवर्नमेंट ने स्कीम्स रखी है यूथ के लिए जिससे वो अपना बिजनेस एस्टैब्लिश कर सकते हैं, वो स्कीम्स किस हद तक कामयाब है?
मैडम मसला ये है, ये बैकवर्ड एरिया है, यहाँ पर उतने बिजनेस की कोई फैक्ट्रियाँ है नहीं कि यहाँ पे कोई बिजनेस करे। यहाँ इलाके बिल्कुल पिछड़े हुए इलाके हैं यहाँ। जी जी जी
स्कीम्स दी है, पैसे देते हैं, आप अपना बिजनेस एस्टैब्लिश कर सकते हैं अपने पूरे इलाके को।
देते देते देती है गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ने बहुत स्कीमें रखी हैं, हम इस बात के शुक्र, लेकिन यहाँ पर बिजनेस का मौका नहीं है किसी आदमी को करने का।
फिर उसमें
क्यों कि यहाँ पिछड़ा हुआ इलाका है, यहाँ कोई उतना मार्केट बड़ी होती नहीं कि यहाँ कोई बिजनेस चले। यहाँ एक बिजनेस करते थे आम लोग, वो करते थे गिरी की, अखरोट गिरी करते थे बिजनेस, उसको भी बिल्कुल आज कोई अगर रुपया लाख का काम वो गिरी खरीदता है, आगे से उसकी रेट जब उसको वो वापस लेना अपना पैसा, उसकी रेट डाउन कर देती है आगे से गवर्नमेंट, तो वो फंस जाते हैं, वो वो उससे भी तंग, उन्होंने वो बिजनेस भी छोड़ दिया। या यहाँ का फ्रूट था उसकी रेट भी डाउन हो गई है, उसकी भी कौन बिजनेस करेगा। इसलिए कोई स्कीम आए भी तो लोग डर जाते हैं कि भाई कोई स्कीम में अगर पैसा लेकर हम खर्च कर दें, कल हमें कसाड़े में आ जाएंगे, इसलिए वो बिजनेस भी नहीं करते।
जहां बात करेंगे पिछले दो सालों की, यहाँ के लोगों से जानना चाहेंगे करप्शन को लेकर कितना खात्मा हुआ है, करप्शन को लेकर कितनी ट्रांसपेरेंसी देखने को मिल रही है।
देखिए, यहाँ पे दो सवाल आए हैं, एक ड्रग्स पे एंड दूसरा करप्शन पे। दोनों का मेरा एक ही आंसर है। जिस तरह एक इंसान के जिस्म रगों में खून दौड़ रहा है, इस तरह यहाँ पे करप्शन एंड ड्रग्स यूथ में है आजकल। तो पहले हम ड्रग्स की बात करेंगे। जो ये ड्रग्स है, अगर यहाँ की यूथ किसी चीज़ में बिज़ी रहते या उनके पास बिजनेस होती या एडजस्टमेंट होती, शायद ये ड्रग्स कम देखने को मिलता। लेकिन पिछले सत्तर सालों से अगर की बात करेंगे, यहाँ की यूथों पे काफ़ी सारा डिप्रेशन आया, जिसकी वजह से वो ड्रग्स की ओर आए। करप्शन की अगर बात करें, करप्शन किस तरह से ख़त्म होगा? अगर हम बात करेंगे ब्लॉक डेवलपमेंट की बात करेंगे, एक छोटा सा काम आता है जिसका एस्टिमेट एक लाख तक होता है। मैंने कभी सिविल काम किया ही नहीं। मैंने जब से लाइफ अपनी स्टार्ट की, मैंने इंडियन आर्मी के हाथ अपना हाथ बढ़ाया और उन्होंने से अपना काम किया। लेकिन एक बार मुझे गलती हुई, मैंने ब्लॉक की ओर अपनी टांग डाली, मैंने एक काम किया। एक लाख का अगर काम होता है, सबसे पहले पेपर वर्क में दस बीस हज़ार वो खाते हैं। उसके अलावा अगर एक लाख का काम बीस हज़ार वहाँ पे पेपर वर्क में वहाँ पे अस्सी हज़ार आ गए। उसके बाद जब काम शुरू करने में दस बीस हज़ार और ब्राइब देने में लगते हैं, हो गए चालीस हज़ार। अगर एक लाख को चालीस हज़ार कम करेंगे, वहाँ पे साठ हज़ार रह गए। फिर जब काम स्टार्ट करके कंप्लीट करके पैसे निकालने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पे आठ दस हज़ार फिर से खर्चा, यानी एक लाख का काम पचास हज़ार में कंप्लीट हो। पहले आप देखिए कि काम कैसा होगा, पचास हज़ार का काम और कब तक रहेगा यहाँ पे। ये जो करप्शन है, जब तक ये ख़त्म नहीं होगा, तब तक यहाँ पे डेवलपमेंट भी अच्छे से देखने को नहीं मिलेगी।
आप बात कर रहे हैं कि अभी एक लाख है, उसके बाद इन डिपार्टमेंट्स को देना पड़ता है, चाहे वो एज अ ब्राइब आपने बात की, तो ये देना, इसके लिए आप किसको जिम्मेदार ठहराते हैं?
देखिए इसके लिए वी आर रिस्पॉन्सिबल because मजबूर भी है हम हम इसलिए मजबूर भी है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जो पिछले अगर हम इन सत्तर सालों की बात नहीं, अगर हम दो चार साल की बात करेंगे, काफ़ी सारा डिप्रेशन आया लोगों में, पैसों की किल्लत आई गुर्बत आने लगी, लोग जो है ड्रग्स में भी इन्वॉल्व हुए हैं, लोग, लोगों ने सुसाइड करना यहाँ पे शुरू किया है। तो हम चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से हमारे पैसे निकल नहीं बचे। अगर हम पैसे इस्तेमाल ना करें तो हमारे पैसे जिस तरह 2017-18 में यहाँ पे काम हमने किया है, उसके पैसे अभी तक ब्लॉक से नहीं निकले। तो हम चाहते हैं कि जो पैसे आ भी गए हैं, वो पैसे भी हमारे हाथ में आने से हम डर रहे हैं।
करप्शन जो यहाँ पे करप्शन जो है वो आ, हमारे यहाँ पे जो पिटी इश्यूज़ है उसके लिए यहाँ पे लोगों को तंग किया जाता है। ये ये मेनली जो हमारा ये है यहाँ पे हमारा जो सिविल सेटअप नहीं है सिविल सेटअप का डेमोक्रेटिक सेटअप जो हमारा है वो पिछले तीन साल से यहाँ पे मिसिंग है। हम यहाँ पे अपने रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव के पास जाके उसके उसका गिरेबां पकड़ते थे कि हमारे हमें कोई अफसर तंग कर रहा है। लेकिन अगर हम जब हमारे यहाँ पे जो हमारा अभी जो थ्री टायर सिस्टम है ये लोग अगर अगर हम इन लोगों को बता भी बताते भी है इनको एम्पावर उतना नहीं किया गया है कि ये किसी ऑफिसर को पकड़ते कि आप करप्शन मत करो। ये इन लोगों को इतना कमज़ोर भी रखा गया है डगमा वो गैर यकीनी सूर्या सूरत हाल में रखा गया है कि ये इतने एम्पावर नहीं है कि ये किसी अफसर को के पास चले जाते और उसको बोलते हैं। अब जब ये बोलते भी है किसी ऑफिसर को तो वो अफसर अफसर तो अफसर का ही होता है आखिर में।
हमारी यहाँ की जो सरकारें रही हैं तो उनमें ऐसा मैंने नहीं देखा, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं बड़े, मतलब अगर हम आईएएस ऑफिसर की बात करें, केएएस ऑफिसर की बात करें, तो उनको इन चीज़ों पे जब से ये हिसाब किताब चला है, मतलब जिसके खिलाफ़ कोई केस वगैरह रहा है तो उनको मतलब नौकरियों से निकाला गया है। ये बड़ी बात होती है, क्योंकि जब एक ऑफिसर को आप नौकरी से निकालते हो, वजह ये बताते हो कि आपने वहाँ पे फ़लानी जगह में आप वहाँ पे ऑफिसर आपको भेजा गया था, चाहे उसको बीडीओ भेजा गया था या उसको एसीडी भेजा गया था या डीसी भेजा गया था, मतलब आपको वहाँ पे ज़िम्मेदार ठहराया था, आपने वहाँ के लोगों के साथ नाइंसाफ़ी की है, उनका पैसा खाया, उनका हक खाया है, उनके साथ मतलब आपने जुल्म किया है। तो ये चीज़ें जब उसमें पाई गई तो उसको नौकरी से बाहर निकाला गया। तो आज बाकी जो ऑफिसर दूसरा जो आता है तो उसको सबक लगता है। तो हम उम्मीद रखते हैं कि जो ये स्टेप है इसको मैं वेलकम करता हूँ, क्योंकि ये अच्छी चीज़ है। तो उम्मीद है कि ऐसे लोगों को, जो भी ये लोग हैं, चाहे वो कौन है, जो भी ऐसे ऑफिसर हैं, बिल्कुल उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी सज़ा उनको मिलनी चाहिए, उनको नौकरियों से बाहर निकाल देना चाहिए। जो आने वाले ऑफिसर हैं तो वो भी उनसे सबक सीखेंगे कि नहीं, अगर आज इस ऑफिसर का ये हाल हुआ, कल मेरा भी होना है, तो हमारा जो सिस्टम है तो ये साफ़ शफाफ चलेगा। हाँ, हालांकि अभी सिस्टम ख़राब है इस मामले में, अभी भी है, क्योंकि मैं ये कहूँगा कि ये तो हंड्रेड परसेंट इसमें मतलब वो फ़र्क क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन ये मेरा मानना है कि जहाँ तक मुझे नज़र आता है तो कम अज़ कम अगर सौ में से कम से कम फिर भी तीस परसेंट जो है वो फ़र्क पड़ा है। तो उम्मीद ये रखता हूँ कि आपके माध्यम से भी ये हायर अथॉरिटी तक मेरी बात पहुँचे, गवर्नर तक या कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट तक, तो ये सिस्टम जो है इसको और तेज़ किया जाए ताकि ये सिस्टम जो साफ़ शफाफ हो सके।
यहाँ पर हम भी मानते हैं कि आज कम से कम सौ परसेंट में से सत्तर परसेंट अभी भी है करप्शन, ती, तीस परसेंट कम हुआ है। मसला ये है कि अगर करप्शन बंद करने वाले करप्शन बंद कर दें, यहाँ से आम लोगों का काम भी नहीं करते। जितनी करप्शन उनकी बंद होती है, यहाँ से आम लोग पीसते पीछे जाते। पहले अगर करप्शन होती थी, कोई रुपया दस लाख का काम करता था या पचास लाख का काम करता, उसमें कम से कम तीस परसेंट वो ले जाते, सत्तर परसेंट आम लोगों को दे देते थे। आज उनको पता है कि अगर करप्शन में हम फंस गए तो हमारी जगह है नहीं है, लेकिन हमारी बदकिस्मती की वजह से उनका तो वो मसला हुआ, हमारा काम ही नहीं होता आम लोगों का, हम लोग उस वहाँ फंस जाते हैं। अब कोई आदमी सेवल अपना काम करता है, अपनी ज़मीन बिक्री करते या हम लोग माल मवेशी रखते हैं, वो बिक्री करके काम करके रुपया लाख दो लाख घर का खर्चा कर देते हैं, वो पैसे जब फंस जाते हैं, हम सोचते हैं यार अगर दस हज़ार मांगता हम बीस दे दें, अपनी मजबूरियाँ बीच में फंस जाती हैं, वो देकर अपने पैसे निकालने की कोशिश करते हैं। इस वजह से अभी करप्शन या तो गवर्नमेंट इसके ऊपर जैसे कदम उठाया, इसके ऊपर गवर्नमेंट कोई कदम उठाए तो करप्शन बंद हो सकती है, फिर आम लोगों का काम भी हो सकता है। लेकिन हमें कोई बोलेगा सेवल लोगों के आप करप्शन बंद करो, वो हमसे हो नहीं सकता है। अलबत्ता अपनी अपनी मजबूरियों का फ़ायदा कोई किसी तरीके से अपना हल निकालते हैं लोग।
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इन दो सालों के अंदर यहाँ पर बहुत हमें मतलब ऐसा बदलाव देखने को मिल रहा है। हाँ, हमारे सरपंच साहब ने बात की तो उन्हें वो ब्लॉक्स के अंदर, उनको ब्लॉक के अंदर वो चलते रहते हैं, ज़्यादातर उनका ताल्लुक है ये नरेगा को लेकर, ये फोर्टीन एफ सी को लेकर। यहाँ पर हमारे जे साहब को भी घर चलाना है, हमारे इसको क्या कहते हैं, इसको वी एल डब्ल्यू साहब को भी घर चलाना है, बी डी ओ साहब को भी चलाना है, आगे और भी ये क्लार्क साहिबान बैठे होते हैं, उनको कागज़ पते लिखने होते हैं, इनके वो कागज़ डॉक्यूमेंट आगे पीछे उनको भी घर चलाना, तो उसके कारण इनको वो पता, वो तो उन्होंने ओपनली बता दिया है। तो मेरी गुजारिश रहेगी, मैं मैंने पहले भी कहा और इस करप्शन को भी लेकर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितने भी पाँच साल छः साल आज से पहले दस साल के जो मुलाजिम जहाँ पर रिहाइश पजीर आज तक थे, उनको फौरी तौर वहाँ से चेंज किया जाए, जो कि लोगों में तब्दीली आए। और यहाँ कलारूस के अंदर इसी ड्रग्स और इसी करप्शन को लेकर हमारे, मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, करना चाहता हूँ कि वो इस चीज़ को लेकर ज़्यादा लोगों के साथ मिलजुल कर चलते हैं, यूथ के साथ मिलजुल कर चलती है, हमारे मेल एंड फीमेल के साथ हर चीज़ हर लिहाज के तौर पर। ये मैं अपने मरकज़ गवर्नमेंट से भी कहना चाहता हूँ कि यहाँ की जो इंडियन आर्मी है हमारे साथ शाना बशाना, चाहे ड्रग्स का मसला हो, चाहे करप्शन का मसला हो, चाहे हमारी कहीं पर दिक्कतें हो, परेशानी हो, हमारे घर की परेशानी में भी इंडियन आर्मी हमारे साथ तआवुन देती है।
यहाँ पर डेवलपमेंट की बात मैं करता हूँ, यहाँ पर कलारू स्कूल और लश्टियाल थयन टू मालमादा स्कूल दो बड़ी स्कीमें आई हैं जिनमें करोड़ों तकरीबन दस दस करोड़ के का खर्चा आया है।
2014-15 में ए आई बी पी स्कीम एक निकली थी, जिसमें काम किया है ठेकेदार ठेकेदारों ने, जिसमें मैं भी इन्वॉल्व हूँ। मेरा भी उस खाते में तकरीबन तकरीबन बीस बाईस लाख बंद है। मैं, मेरा नाम अब्दुल रज़ाक लोन है। आप देख सकते हैं कि अलाटमेंट होकर काम कंप्लीट करके तो पैसे बंद हैं अभी। और दूसरा 2015 में फ्लड आया था उस दरिया को, कलार उस पूरे दरिया को आया था, जिसमें जिसमें तकरीबन लोलाब के बहुत ठेकेदार फंसे हुए हैं। हाई हमा के भी दो चार दोस्त मेरे हैं। स्पॉट ट्रीटमेंट एक स्कीम एक निकाली डीसी साहब ने, बोला स्पॉट ट्रीटमेंट जल्दी करो और इसको प्रोटेक्शन दे दो। उसमें एक एक बंदे का दस दस पंद्रह पंद्रह, मैं मेरा है उसमें बारह लाख, लेकिन पैसे निकलने में नहीं आया आज तक 2015 से आज तक। तो और टूरिज़्म टूरिज़्म के बारे में मैं सोचता हूँ कि हमारे इस कलारुस लोलाब में कलारुस जगह है और इस कलारुस बेल्ट ब्लॉक में लश्टियाल, और लश्टियाल में ये केव वो जगह है कि जो मेरे ख्याल से आज से पहले दस साल टूरिस्ट मैप आ वर्ल्ड टूरिस्ट मैप पर चढ़ा हुआ है, लेकिन आज तक डेवलपमेंट के बारे में कुछ नहीं हुआ है। यहाँ पर आज इन दस सालों में यहाँ पर होने चाहिए थे हटस दस पंद्रह, यहाँ पर होने चाहिए थे बाथरूम दस तीस, और यहाँ की खूबसूरती ब्यूटी यहाँ की ता मगर करने में कुछ नहीं आया।
कम से कम उन्नीस पंचायतों के ऊपर ये एरिया है, उन्नीस उन्नीस पंचायतें आती हैं। यहाँ बहुत बड़ा ब्लॉक है हमारा, पॉपुलेशन के लिहाज से भी बहुत आबादी है। यहाँ में यहाँ बी डी ओ साहब एक है जिसको दो स्टाफ दिए गए। एक तो वो मच्छल एरिया में पहले अपनी ड्यूटी वहाँ भी उसको देनी पड़ती है, मजबूर है। यहाँ हमारा एडिशनल चार्ज वो रखा हुआ है, इसलिए हमारी आपसे रिक्वेस्ट की, की जाती है आपकी वसालत से हमें यहाँ पर परमानेंट बी डी ओ होना चाहिए जिसकी वजह से आम लोगों की काम हो जाए।
यहाँ पे जो हमारा टूरिज़्म सेक्टर है उसका उसका एड्रेस तो हमें अल्लामा इकबाल हमें सियालकोट पंजाब पाकिस्तान से देते हैं, पानी तेरे चश्मों का तड़पता हुआ सेमाब ए वादी लोलाब। लेकिन यहाँ पे जो हमारी सरकार है टस से मस नहीं हो रही है। हमारी एक टूरिज़्म डेवलपमेंट अथॉरिटी है यहाँ पे, लोलाब बंगस डगियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी, उनका कोई काम ही नहीं है। मुफ्त मुफ्त में वो पैसा खर्च करके वो वहाँ पे मुलाजिमों को तनख्वाह मिल रहा है। उनका उनके दो दो चार मुलाजिम हैं वहाँ पे, क्योंकि कभी वो कभी उनका उनका कभी वहाँ पे कोई मुस्तकिल अगर वहाँ पे हेड आ जाए वो कभी नहीं होता है। वो बेचारे बड़े परेशानी में हैं, उनकी वजह से हमें पैसा तो गवर्नमेंट देती है, लेकिन यहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं होती है क्योंकि मुलाजिम ही बराबर नहीं है जब। तो हम उन्होंने उनको उनके पास यहाँ पे सिक्योरिटी के ऑफिस, जितना भी हमारा टूरिज़्म इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है उनके पास वहाँ पे सिक्योरिटी के ऑफिशियल्स थे, उनने उनको भी निकाला।
अब उनका जितना भी टूरिज़्म इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा में, उनका सारा वो वीरान पड़ा हुआ है, खस्ता हाल है। हम गवर्नमेंट से ये अपील करना चाहेंगे कि वो इनकी तरफ ध्यान दे, इस डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ ध्यान दे। ये जो हमारा फिर हमारा जो जेके टूरिज़्म है वो उस उनने वो तो बाहर हर जगह पे रोड शोज़ करते हैं, हर जगह पे मतलब कंपेन्स करते हैं कि कश्मीर लोग आ जाएं, वो लेकिन उनके उनके जो होर्डिंग्स है, उनके जो कंपेन मटेरियल है, उस पर खाली गुलमर्ग, पहलगाम और सुनगर सोनमर्ग का नाम आता है। कुपवाड़ा में इतनी फेमस जगह है बंगस, उसके बारे में कोई नामो निशानी नहीं है। उनके मतलब जो जो कंपेन्स है, जो उनके रोड शोज़ है, उनमें कभी उसका नाम नहीं आता है। हम टूरिज़्म डेवलपमेंट हम टूरिज़्म डिपार्टमेंट से भी अपील करेंगे कि वो कुपवाड़ा को भी अपने नक्शे पे चढ़ाए, कम से कम हमें भी उन कंपेन्स में, उन इश्यूज़ में इन्वॉल्व करे जो वो रोड शोज़ बाहर करते हैं।
सबसे पहले अगर हम टूरिज़्म की बात करेंगे, यहाँ पे आप जो देख रहे हैं जिस वक्त जहाँ पर आप मौजूद है, ये इलाका जो है कलारूस का इलाका है जो कि सतबरन यहाँ पे है। और यहाँ पे आप जो देख रहे हैं, आप खूबसूरती खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना खूबसूरत इलाका है। वादी लोलाब का एक कलारूस का इलाका है ये, और सतबरन जो आपको पता है इस बारे में। तो लेकिन अगर सरकार ने इस पर कोशिश की होती, अगर सरकार ने कोई इकदाम उठाए होते, यहाँ इन इलाकों में इन टूरिज़्म जो यहाँ टूरिज़्म प्लेस जगह है, अगर इनकी तरफ रोड बनाया जाए, यहाँ पर ग्राउंड्स बनाया जाए, यहाँ पर वो हट्स बनाए जाए जिन हट्स में लोग आते, यहाँ फिर बैठकर यहाँ का नज़ारा उठाते और यहाँ पर दुकानें बन जाते, यहाँ पर खेल कूद का कुछ यहाँ पर सिस्टम शुरू हो जाता। लेकिन गवर्नमेंट यहाँ पर नहीं चाहती है कि यहाँ पर जो है यहाँ पर टूरिज़्म सेक्शन बना दिया जाए ताकि लोग भी यहाँ पर आकर यहाँ पर खुश और यहाँ पर सफ़र करते, जो बाहर से लोग आएंगे और यहाँ पर जो नज़ारा देखकर यहाँ पर खुश हो जाते। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से, टूरिज़्म की तरफ से, खासकर कलारूस की तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा है। ये सबसे मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को इस बारे में सोचना चाहिए। और हमारे जो ज़िला एडमिनिस्ट्रेशन के चाहे डिप्टी कमिश्नर साहब है या हमारे ज़िले से जो इस वक्त चेयरपर्सन डीडीसी चेयरमैन या वाइस चेयरमैन या हमारे डीडीसी जो यहाँ पर यहाँ का कलारूस का है या बीडीसी साहिबान या पंचायत है, इन सब को मिलकर चलना चाहिए। इसके लिए कोशिश करनी चाहिए कि इलाका हमारा कैसे डेवलपमेंट हो जाए और हमारे इलाके में कैसे ये टूरिज़्म सेक्टर बन जाए, या हमारे रोड कैसे ठीक हो जाएंगे, हमारे बिजली के जो वसाइल है, जो लोगों को परेशानियां हैं वो कैसे ठीक हो जाएंगे। लेकिन मुझे लगता है कि इसमें हमारी भी कमज़ोरी है, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स है वो भी खासकर इन चीज़ों पर ख्याल नहीं करते हैं। जैसे बाकी इलाकों में जो डी डी सीज़ है या बी डी सीज़ है या पंचायत से जुड़े हुए जो सरपंच हजरात है, वार्ड मेंबर्स है, उनका भी एक हक बनता है अगर वो ज़िले एडमिनिस्ट्रेशन को जाए अपनी रिप्रेजेंटेशन को लेकर कि हमारा ये कलारूस एरिया है, यहाँ लिस्टाल का इलाका है, इसमें टूरिज़्म प्लेस है, हमें ये रोड दीजिए, हमें ये हटस दीजिए, हमें प्ले ग्राउंड दीजिए। लेकिन मुझे नहीं लगता है ये भी कोशिश करते, ये हमारी भी गलती है।
मेरी गुजारिश है एलजी सरकार और ज़िला इंतज़ामिया से है कि कि इसकी जहाँ पर हम बैठे हैं, ये लिस्टियाल कलारूस, यहाँ पर यह टूरिज़्म इलाका है, एरिया है, इसकी तरफ तवज्जो दें। बाकी यहाँ की जो डेवलपमेंट की बात है, डेवलपमेंट यहाँ हर किसी को नज़र आ रही है, मेरे कहने से कुछ नहीं है। यहाँ रोड्स की ज़रूरत है, हट्स की ज़रूरत है, पार, पार्किंग की ज़रूरत है, ताकि बाहर के लोग यहाँ आकर सैर करें। जिस तरह बाकी जगहों पर है, इसी तरह यहाँ भी ये हमारी तरफ से एलजी सरकार और ज़िला इंतज़ामिया से गुजारिश है।
नाजरीन, इसी के साथ रूबरू का आज का शुमारा इख्तिताम को पहुंचता है। आप भी अपने इलाकों से हमसे हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर जुड़ सकते हैं। तो दीजिए रूबरू की टीम को इजाज़त। शब खैर।